बच्चों नमस्कार, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम गणित की कक्षा में कक्षा पाँच का अध्याय ग्यारह ज्यामितीय आकृति पे चर्चा करेंगे तथा उस पे अपनी समझ विकसित करेंगे। बच्चों हम आकृति से परिचित हो चुके हैं। आपने कक्षा चार में कुछ आकृति देखी होगी जिसमें आप सममितता पर कुछ अवधारणाएँ स्पष्ट कर चुके हैं। तो आइए बच्चों हम उसी के कुछ आगे चलते हैं और कुछ नई अवधारणाएँ विकसित करते हैं। तो बच्चों आज हम जो आकृति देखेंगे उसमें सबसे पहले है त्रिभुज। तो बच्चों आपको यहाँ पे एक त्रिभुज दिखाई दे रहा होगा। यदि हम देखें तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ये त्रिभुज तीन भुजाओं से मिलकर बना है। तो हम इसका परिभाषा कैसे बोल सकते हैं बच्चों कि वह आकृति जो तीन भुजाओं से मिलकर बनी होती है उसे हम त्रिभुज कहते हैं। आइए बच्चों हम देखते हैं इस त्रिभुज में ही और कितने भाग होते हैं। तो बच्चों आपको यहाँ पे एक चित्र दिखाई दे रहा होगा जिसमें हमने त्रिभुज के भागों को लिखा हुआ है। तो हम सबसे पहले देखते हैं उनके शीर्ष को। तो बच्चों त्रिभुज में जो हमें कोना दिखाई दे रहा है उस कोने को हम शीर्ष कहते हैं। जैसे यहाँ पे आपको चित्र में तीन शीर्ष दिखाई दे रहे होंगे। बच्चों हम शीर्ष को उस बिंदु पे, जैसे यहाँ पे ए बी सी लिखे हुए हैं, उसी के नाम से पहचानते हैं। जैसे सबसे ऊपर में आपको शीर्ष ए दिखाई दे रहा है, फिर आपको नीचे में शीर्ष बी और शीर्ष सी दिखाई दे रहे होंगे। तो बच्चों अब आप समझ चुके हैं जो त्रिभुज का कोना होता है उसे हम शीर्ष कहते हैं। अब हम दूसरे भाग में चलते हैं बच्चों। तो त्रिभुज का दूसरा भाग होता है उसे हम भुजा कहते हैं, जो त्रिभुज को घेर के आकृति का रूप देती है। तो यहाँ पे त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं, आप देख ही रहे होंगे, एक, दो और तीन। हम भुजाओं को शीर्ष के माध्यम से दर्शाते हैं। वह किस शीर्ष से प्रारंभ होके किस शीर्ष पे समाप्त हो रही है। जैसे कि भुजा ए बी अर्थात भुजा ए से प्रारंभ होके बी तक जा रही है। उसी प्रकार भुजा बी सी शीर्ष बी से प्रारंभ होके सी तक जा रही है और तीसरी भुजा हो जाएगी भुजा सी ए।
बच्चों, हम इसे उल्टा भी लिख सकते हैं, अर्थात भुजा ए बी को हम भुजा बी ए भी लिख सकते हैं। दोनों का अर्थ एक समान होगा। बच्चों, आपने पिछली कक्षा में कोण तो पढ़ा ही है, तो त्रिभुज में तीन कोण भी होते हैं। आपको दिखाई दे रहा है, एक कोण ऊपर बन रहा है और दो कोण नीचे बन रहे हैं। अब हम कोण को किस प्रकार लिखते हैं? तो बच्चों, जो बिंदु पे कोण बन रहा है उस बिंदु को हम मध्य में लिखते हैं। जैसे ऊपर के कोण को हम लिखेंगे कोण बी ए सी, क्योंकि वह कोण शीर्ष ए पे बन रहा है। बच्चों, इस कोण को हम विपरीत भी लिख सकते हैं, अर्थात कोण सी ए बी, उसका भी अर्थ वही होगा। तो हम कोण को दोनों रूप में लिख सकते हैं। नीचे आप देखिए, आपको एक कोण और दिखाई दे रहा होगा, इसे हम क्या लिख सकते हैं बच्चों? तो कोण ए बी सी या कोण सी बी ए, दोनों का अर्थ एक जैसा होगा। तो बच्चों, हमें कितने कोण मिले? तीन। तो त्रिभुज की तो यही खासियत है कि इसमें हर चीज़ें तीन होती है। तीन शीर्ष होते हैं, तीन भुजाएं होती हैं और तीन कोण होते हैं। अब बच्चों, यहाँ पे कुछ त्रिभुज दिखाई दे रहा है। इन त्रिभुजों में हमें उनकी भुजा और उनके कोण का मापन करना है। बच्चों, आपने पिछली कक्षा में कैसे कोण मापते हैं ये सीख चुका है। तो यहाँ पे आप जो कोण दिखाई दे रहे हैं उसे चांदा की सहायता से आप मापन कीजिए और उसका मान ज्ञात कीजिए। उसी प्रकार आप पिछली कक्षा में सीख चुके हैं कि लंबाई भी कैसे नापते हैं। तो अब इन त्रिभुजों की जो भुजाएं हैं उनकी लंबाई भी आप अपने कंपास स्केल की सहायता से ज्ञात कर सकते हैं। उन्हें भी निकाल के देखिए। अब जो मान आपको मिल रहा है बच्चों, अब उसे हम एक तालिका में देखते हैं। तो आपको कितनी त्रिभुज दिखाई दे रही थी बच्चों? तीन त्रिभुज दिखाई दे रही थी। तो ये देखिए, आपको तालिका में भी तीन क्रमांक दिखाई दे रहे हैं। त्रिभुज क्रमांक एक, त्रिभुज क्रमांक दो और त्रिभुज क्रमांक तीन। अब हमने देखा था त्रिभुज में कितने भाग होते हैं बच्चों? तीन भाग, शीर्ष, कोण और भुजा। तो देखिए यहाँ तालिका में आपको शीर्ष भी दिया है, भुजा भी दी है और कोण भी दिया है। तो उन तीनों त्रिभुजों के शीर्ष, कोण और भुजा, इनका मापन करके आपको यह तालिका भरनी है। ये आपके पाठ्य पुस्तक में दिया गया है बच्चों, तो आप इसे मापन करते हुए अपनी जो पाठ्य पुस्तक में तालिका दी गई है उसे आप भर लीजिए। तो अब हम देखते हैं बच्चों कि त्रिभुजों को हमने उसके भुजाओं के आधार पर तीन प्रकार से बांटा है, जिसमें सबसे पहला प्रकार होता है समबाहु त्रिभुज। इस त्रिभुज की खासियत होती है बच्चों कि इसकी जो तीनों भुजाएं होती हैं उनकी लंबाइयाँ एक समान होती है। तो आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है बच्चों, इसमें देखिए त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई एक समान है। तो अब हम बोल सकते हैं बच्चों कि वह त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं एक लंबाई की होती है उसे हम समबाहु त्रिभुज कहते हैं। इसी प्रकार बच्चों जो दूसरा त्रिभुज होता है उसकी खासियत होती है कि उसकी दो भुजाएं एक समान होती है। आपको चित्र में दिखाई दे रहा होगा बच्चों, जो त्रिभुज है इसकी नीचे की दोनों भुजाएं बराबर लंबाई की होती है। तो अब हम परिभाषा क्या बोल सकते हैं बच्चों कि जिस त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई बराबर होती है उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। अब बच्चों ऐसा त्रिभुज मिल जाए जिसकी भुजाएं अलग-अलग लंबाई की हो तो क्या होगा? तो वो हमारा तीसरा प्रकार का त्रिभुज है, अर्थात ऐसा त्रिभुज जिसकी हर भुजाओं की लंबाई अलग-अलग हो, असमान हो, उसे हम विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा बच्चों कि त्रिभुज के तीन प्रकार होते हैं, पहला समबाहु त्रिभुज, दूसरा समद्विबाहु त्रिभुज और तीसरा विषमबाहु त्रिभुज। बच्चों आपने पूर्व की कक्षा में कोण मापना सीख लिया है, तो आप इन सभी त्रिभुजों का कोण मापिए। अब इन कोणों के आधार पे हम देखते हैं, तो हम यहाँ पे एक तालिका बनाए हैं बच्चों। आपने पिछली कक्षा में देखा होगा कि जो कोण 90 अंश से अधिक होते हैं उसे अधिक कोण, और जो 90 अंश से होते हैं उसे समकोण, और जो 90 अंश से कम होते हैं उसे हम न्यून कोण कहते हैं। तो आइए बच्चों, हम अब इसी पे कार्य करते हैं। आपने अभी-अभी कोण का मापन किया। अब उन कोणों का जो आपको मापन आया है उसके आधार पर हमें एक तालिका भरनी है, जिसमें आपको देखिए पहला दिखाई दे रहा होगा कि कितने अधिक कोण हैं। अब बच्चों आपको पता ही है अधिक कोण किसे कहते हैं। जी हाँ, जिसका मान 90 अंश से अधिक हो। तो आपको इस तालिका में उन सभी कोण का नाम लिखना है जिसका मान 90 अंश से अधिक है। उसी प्रकार आपको दूसरी तालिका दिख रही होगी, उसमें क्या लिखा है बच्चों, कितने समकोण। तो समकोण किसे कहते हैं बच्चों, जिसका मान 90 अंश के बराबर हो। तो इनमें आपको उन सभी कोण के नाम लिखने हैं जिसका मान 90 अंश था। तीसरा कॉलम देखिए बच्चों, जो तीसरी पंक्ति है उसमें लिखा है कितने न्यून कोण थे। तो इनमें आपको उन कोणों के नाम लिखने हैं जिसका मान 90 अंश से कम थे। बच्चों ये आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई है, इसे आप अपने पाठ्यपुस्तक में करके देखिएगा। अब बच्चों हम आगे चलते हैं। अब देखते हैं क्या त्रिभुज के अलावा भी कुछ आकृतियाँ होती हैं। तो बच्चों इसका जवाब है हाँ। आइए अब हम एक नई आकृति को देखते हैं। तो बच्चों आपको यहाँ पे एक आकृति दिखाई दे रही है। इस आकृति का नाम है आयत। आइए बच्चों देखते हैं कि ये आकृति जिसका नाम आयत है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो इसकी विशेषताएं जानने के लिए सबसे पहले हम इसका मापन करते हैं। तो बच्चों इस आयत में आपको चार भुजाएं दिख रही होगी, भुजा Q P, Q R, R S और पी एस। इन सभी भुजाओं को आप अपने स्केल से नाप के देखिए। इसी प्रकार से आपको इसमें चार कोण भी दिखाई दे रहे हैं। उन चारों कोणों को आप चांदा की मदद से नाप के देखिए। तो बच्चों आप जब इन्हें नापेंगे तो आपको कुछ विशेषताएं दिखेंगी कि दो भुजाओं का मान बिल्कुल एक दूसरे के बराबर है और वो भुजाएं एक दूसरे के सामने हैं। उसी प्रकार आप देखेंगे कि हम जब चारों कोण को मापन करते हैं तो चारों कोणों का मान 90 अंश आता है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि आयत के चारों कोणों का मान 90 अंश होता है तथा उस आकृति के आमने सामने की भुजा बराबर होती है। तो इस आधार पर हमने एक आयत की परिभाषा बनाई बच्चों, जिसे हम कह सकते हैं ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाओं की लंबाई एक समान होती है तथा चारों कोणों का मान 90 अंश होता है या समकोण होता है, उसे हम आयत कहते हैं। आइए बच्चों, इसी प्रकार हम एक नई आकृति को देखते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे एक आकृति आपको दिखाई दे रही है, ए बी सी डी। इसका भी मापन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या विशेषताएं हैं। तो हमने बच्चों इनकी चारों भुजाएं नापी और चारों कोण का भी मापन किया। तो बच्चों, आपको दिख रहा होगा कि इनकी चारों भुजाओं का जो मान है वो एक जैसा मिला, साथ ही साथ चारों कोण का भी मान एक जैसा मिला। तो यह एक ऐसी आकृति थी जिसके चारों भुजाओं की लंबाई और चारों कोणों का मान समकोण था। तो इस प्रकार की आकृति को बच्चों कहते हैं वर्ग। तो हमने एक नई आकृति देखी वर्ग, और इसकी विशेषता क्या थी बच्चों? तो बच्चों, हमें एक ऐसी आकृति मिली जिसकी चारों भुजाओं की लंबाई एक समान थी और चारों कोण का मान भी 90 अंश था। तो इसे हमने नाम दिया था वर्ग। अब बच्चों आप देखेंगे कि वर्ग में भी आमने सामने की भुजाएं बराबर थी, तो हम इसे आयत ही कहेंगे, परंतु आयत में एक विशिष्ट विशेषता होने के कारण हम इसे अलग नाम दिए और वर्ग कहेंगे। तो हम कह सकते हैं कि वर्ग भी एक प्रकार का आयत है। तो आइए बच्चों, अब हम इसकी परिभाषा देखते हैं। तो एक ऐसा आयत जिसकी चारों भुजाओं की लंबाई एक समान होती है उसे हम वर्ग कहते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम अभ्यास करते हैं।
तो अभ्यास में प्रथम प्रश्न आपको जो दिखाई दे रहा होगा, इसमें बच्चों हमें त्रिभुज की भुजाओं को नापना है और नापने के बाद जो मान आएंगे उनके आधार पर हमको ये पता लगाना है कि यह त्रिभुज कौन से प्रकार का है। तो हमने तीन प्रकार किए थे बच्चों, समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और विषमबाहु त्रिभुज। तो आपको इन तीनों में पता लगाना है कि जो दिया गया त्रिभुज है वो किस प्रकार का है। उसी प्रकार बच्चों जो दूसरा प्रश्न है उसमें आपको कोण को नापना है। कोण नापने के बाद आप ये देखिए कि वह कौन सा कोण है, वह अधिक कोण है, न्यून कोण है या सम कोण है। अब बच्चों अभ्यास तीन में देखिए कि आपको कुछ चतुर्भुज दिखाई दे रहे होंगे। इनकी भुजाओं को भी आप स्केल के माध्यम से मापिए। उसके बाद जो मापन आएगा, जो उनका मान आएगा, उसके आधार पे आपको पता लगाना है कि यह आकृति वर्ग है या आयत है। इस प्रकार आप अभ्यास करके देखिएगा। आइए बच्चों हम देखते हैं कि हमारे जो सामान्य जीवन है उसमें हमें कौन-कौन सी आकृति दिखाई देती है और उसका पता लगाते हैं कि वो वर्ग है या आयत। देखो बच्चों, यहाँ पे आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे होंगे जो आपको सामान्य जीवन में दिखाई देते हैं। जैसे एक पुस्तक बना है, एक कॉपी बनी है, एक माचिस की डिब्बी है, एक चौक का डब्बा है जो कि आपके स्कूलों में दिखाई देता होगा, और एक ईंट बनी हुई है। तो बच्चों देखिए, इसी में आपको आयत भी दिख रहा होगा और इसी में आपको वर्ग भी दिखाई दे रहा होगा। और भी आप बच्चों देखिए, बच्चों आप और भी देखिएगा कि आपके आसपास के माहौल में कहाँ पे आपको वर्ग दिखता है और कहाँ पे आपको आयत दिखता है। अब हम कुछ और आकृतियों पे चर्चा करते हैं। तो बच्चों आपने बहुत लूडो खेला होगा जिसमें आपको पासा तो याद ही होगा। यहाँ पे देखिए एक पासे का चित्र बना हुआ है। तो इस आकृति को बच्चों घन कहते हैं। इस आकृति की खासियत है इसकी भी सभी भुजाएं एक समान होती है, परंतु आप देखेंगे कि वर्ग से ज़्यादा भुजाएं घन में होती है। इसी प्रकार देखिए कि आपके आसपास में आपको कहाँ-कहाँ घन दिखाई दे रहा है।
एक और आकृति होती है बच्चों जो आपको आसपास दिखाई देगी, उसे कहते हैं शंकु। जब आप किसी का बर्थडे पार्टी मनाते होंगे, जन्मदिन मनाते होंगे, तो आपको इसी प्रकार से टोपी पहनाते हैं। ये टोपी किस आकृति का नाम है बच्चों? शंकु। इस आकृति को हम शंकु कहते हैं। इसी में आपको आइसक्रीम दिखाई देता है। इसी आकृति में आपको मंदिर की गुंबद भी दिखाई देती है। तो इस आकृति का नाम क्या है बच्चों? शंकु। आइए हम एक और आकृति देखते हैं, बेलन। अब बच्चों, आपने अपने घर में बैटरी तो देखी होगी, आपने अपने घरों में कप भी देखा होगा, गिलास भी देखा होगा। इसकी आकृति कुछ अलग होती है। इस आकृति को बच्चों हम बेलन कहते हैं। ये बेलन आपको आपके किचन में भी दिख जाएंगे। आपके किचन में आपको बहुत सारे डिब्बे बेलन आकार में ही दिखाई देंगे, तो इसे हम बेलन कहते हैं। तो बच्चों, आज हम लोगों ने बहुत अलग-अलग तरह की आकृति के बारे में पढ़ा। हमने त्रिभुज देखा, वर्ग देखा, आयत देखा, साथ ही साथ कुछ अलग आकृतियाँ भी देखी, जैसे शंकु, घन, बेलन। बच्चों, आप अब अपने आसपास के माहौल में देखिए कि जो वस्तुएं हैं वह किस आकृति की है और उसकी एक तालिका बनाइए और अभ्यास करके देखिए। अब बच्चों, हम मिलेंगे आपसे गणित की कुछ नई अवधारणाओं के साथ अगली कक्षा में। तब तक के लिए नमस्कार।